Hello दोस्तों Infosys के quarter 3 के result आये हैं और market ने भी इसको बहुत cheer up किया दोस्तों इस वीडियो में 6 brokerages के 6 target उनके बारे में मैं बात करूँगा देखिए जब result आया था तो detail analysis वाला वीडियो अलग है दोस्तों अब देखिए brokerages की बात करें तो credit swiss की जो report है उन्होंने 2350 का target दिया है उनका कहने का है कि strong quarter रहा है और revenue उन्होंने beat किया है और margins भी बीट किया है 23.5% का margin रहा है और guidance भी revenue का ये जो FY22 का तो उन्होंने guidance भी बढ़ाया है अभी 19.5% से 20% का revenue growth का जो guidance है वो उन्होंने दिया हुआ है जो कि 2 quarter पहले 14-16% था जो अभी 20% हो गया है दूसरी चीज उ उन्होंने अपने EPS के भी estimates बढ़ाये हुए इन सभी जो brokerages के आप जैसे जैसे targets सुनेंगे कुछ चीजे common रहेंगी उनको जरूर आप note करिएगा और दोस्तों जरूर comment भी करिएगा अब देखिए Morgan Stanley उन्होंने 2110 से target को बढ़ा कर 2250 का कर दिया है उन्होंने भी देखिए earning per share को estimate जो है revise किया है 3% से उनका भी कहना है कि revenue growth surprise किया है amongst प्री पीर्स जो है amongst की spelling गलत है उसके लिए माफित आउंगा दोस्तों commentary जो है वो यह भी point out करती है मतलब जो management commentary है momentum financially 23 में भी रहेगा Fy22 तो थीक है 20% का growth हो गया लेकिन जो Fy23 जो शुरू होगा अपरिल के महिने से तो वहाँ पर भी रहेगा margin pressure जो है थोड़ा सा उनको लग रहा है कि ease हो रहा है यह उनकी report है बंस्टीन उनकी report है 2150 से उन्होंने target को 2290 कर दिया है और यह नया target price दिया उनका कहने का blockbuster performance रहा है Infosys का EPS estimate increase किये देखिए सभी लोग EPS estimates को increase कर रहे है और जो Fy guidance 19.5% से 20% तो यह तो company नहीं कहा हुआ था तो यह एक positive चीज ले रहे है brokerages city city ने भी 2140 से 2180 का target उन्होंने increase किया है EPS estimates 2% का है उन्होंने भी increase किया हुए strong revenue beat है और जो margin से in line है जो 23.5% है margins 23.6% थे मुझे याद आता है quarter 2 में तो 0.1% कम हुए लेकिन in line है जितना expect कर रहे थे वैसा ही हुआ है हाँ challenge में उन्होंने कहा है कि attrition है 25% का attrition जो कि उनको लगता है बहुत जादा है जिसकी वज़ा से downward pressure हो सकता है margin में थोड़े pressure आ सकता है अगला नाम है goldman का goldman ने 2415 का target दिया है उनका कहने का revenue growth जो है forecast उन्होंने increase किया है उन्होंने भी देखिया EPS increase कि earning per share के जो उनके targets है तो वह उनके increase किया है और demand environment जो है calendar year 2022 जो अभी चल रहा है January 2022 तो पूरा जो पूरा साल है उसके लिए उनको लगता है कि strong demand environment रहेगा अगला नाम UBS UBS neutral है तो पांच चीजे positive थी एक neutral उनका कहने कहा है कि stronger जो guide है उन्होंने guidance दिया हुआ है लेकिन stock भी थोड़ा सा महंगा हो गया है earnings तो है ही लेकिन stock भी थोड़ा सा महंगा हो गया है तो यह एक चीज उन्होंने कहा है और in fact है BPE ratio अगर आप IT sector का देखे तो थोड़े historical लेवल में अब पिछले आट-दस साल का देखे थोड़े से महंगे में ही P ratio के हिसाब से वो कर रहे हैं ट्रेट कर रहे हैं और वो optimistic तो है तो वो उन्होंने यूबीएस ने अपनी सला दिये तो टोटल टोटल चै ब्रोकरेजिस चै टार्गेट आपके क्या व्यू है इंफोस इसके बारे मार्केट ने इसको चीर अप किया है इन रिजर्ट्स को अपने व्यू जरूर कमेंट सेक्शन नों बताएगा दोस्तों आपके कीमती समय के ल